Hello everyone, welcome back to knowledge review classes, आप सभी को बता दू कि CETAT का latest notice आ गया है, आईए डिसकस करते हैं इसमें क्या बोला गया है, देखें, ये बताया गया है कि जो भी CETAT अगस्त का exam दिये थे, जो 20 अगस्त को exam आयोजित हुआ था, इसमें आपका जो उत्तर पुस्तिका है, टेके, उसकी scan की गई चवी और उत्तर कुंजी, इनकी website पर 15 से लेके 18 तारिक तक available रहेगी, टेके, तो ध्यान ररिएगा, आप ये क्यों बोल रहे हैं, ध्यान से सुनेगा, अगर आपका answer की है, और ये आप अगर कोई question को challenge करना चाहते हैं, तो 15 से 18 तारिक के बीच आप question को challenge कर सकते हैं, challenge करने पर question, ठेक है, पर question, एक हजार आपको pay करना होगा, ठेक है, आप जमा करें, उसके बाद, ये पैसे वापस नहीं किये जाएंगे, क्यों नहीं किये जाएंगे, ये भी मैं बता रहा हूं, ज्यान सुनेगा, यदी, यदी board दोरा चुनोती सुईकार कर ली जाती है, यानि उस विसे, विसेजग्यों, जो भी specialist है उस विसे में, उस कुझी में, अगर आपके जो answer की में, अगर गलतियां पाते हैं, तब तो अगर challenge के accept करते हैं, जब गलतियां होगे, तब ही accept करेंगे, तो उसके बाद ही आपके सुल्क वापस कर दिये जाएंगे, otherwise आपके 1000 रुपे व आपके accounts में आ जाएं, तेक है, यही इन्होंने बताया है, सेटेट के, जो CBSC ने यह पूरा detail दिया है, यही information थी, जिसको आपके साथ share करना था, हाँ, एक चीज़ और बता दूँ कि सीटेट का, जो result है, 28 सेटमबर से पहले आपको देखने को मिलेगा, तो फटा फटा फट कि मस रहे, थैंक यू सो मच